Hello everyone, myself Asha Modi. I am teaching for MS School. आज हम हिंदी वर्णमाला के स्वर और व्यंजन के बारे में सीखेंगे।
स्वर और व्यंजन के बारे में सीखने से पहले हम वर्णमाला के बारे में जानेंगे। भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण कहलाती है। वर्णों के उच्चारण समूह को वर्णमाला कहते हैं। आज हम सीखेंगे हिंदी में वर्णमाला। सबसे पहले हम स्वर सीखेंगे। स्वर अ से अह तक। अ से अनार, आ से आम, ई से इमली, बड़ी ई से ईख, उ से उल्लू, ऊ से ऊन, ऋ से ऋषि, ए से एड़ी, ए से ऐनक, ओ से ओखली, औ से औरत, अंग से अंगूर, अह से आहार। कुल स्वर तेरह है। स्वरों की सहायता से बोले जाने वाले अक्षर व्यंजन कहलाते हैं। क से कमल, ख से खरगोश, ग से गमला, बड़े ग से घड़ी। अंग। अंग से कोई शब्द नहीं बनता, लेकिन शब्द के ऊपर इसे बिंदी के रूप में जोड़ा जाता है, जिसे अनुस्वार कहा जाता है। इसे उस अक्षर की आवाज़ बदलती है, जैसे गंगा, जंगल, मंगल, चंदा।
छ से छतरी, ज से जग, बड़े ज से झंडा। य। पहले हमने अनुस्वार देखा ना, ये आधा अनुस्वार है। इसे अक्षर के ऊपर चंद्र बिंदी के रूप में लिखा जाता है। जैसे गायव गाँव, पायव पाँव। गाँव शब्द के अक्षर पे आधी चंद्र मात्रा होती है। पाँव शब्द के अक्षर पे आधी चंद्र मात्रा होती है। इसे आधा अनुस्वार कहते हैं। ट से टमाटर, ठ से ठेला, ड से डफली, ढ से ढोलक। गण गण से कोई शब्द नहीं है, लेकिन गण कुछ शब्दों में बीच में या आखिरी में आता है। जैसे कि गण राष्ट्रीय गीत जन गण मन का गण और धनुष बाण वाला बाण। त से तरबूज, थ से थर्मस, द से दवात, ध से धनुष, न से नल, प से पतंग, फ से फल, ब से बतख, भ से भालू, म से मछली, य से यज्ञ, र से रस्सी, ल से लट्टू, व से वीणा, श से शंख, ष से षटकोण, स से सूरज, ह से हाथी, श से क्षत्रिय, त्र से त्रिशूल।
ज्ञ से ज्ञानी। तो बच्चों, ये थे वर्णमाला के स्वर और व्यंजन। Thank you.